ये कहानी Spiderman Back in Black की है, जिसमें हम देखते हैं कि जिस पीटर को हम जानते थे, मजाकिया प्यारा स्पाइडरमैन, वो नहीं रहा। ये अब खून का प्यासा रहता है, बदले की आग में जलता हुआ पीटर। क्योंकि इस कहानी में जब पीटर दुनिया के सामने बताता है कि वही स्पाइडरमैन है, तो सब गुंडे उससे अपना बदला लेने का सोचते हैं और इसमें से एक कामयाब भी होता है, जो एक भारी के टट्टू को उसको मारने भेजता है। पर पासा पलट जाता है और फिर उसकी चाची मे को चुपके से गोली लग जाती है, क्योंकि पीटर के पास स्पाइडर सेंस थे जिससे वो बच जाता है। मे को गोली लगने के बाद भी वो शूटर गोली चलाते रहता है। तब पीटर तेजी से बाहर जाता है और जहाँ से गोली चल रही थी वहीं एक गाड़ी उठाकर फेंकता है और उसके बाद तेजी से अपनी चाची को खुद से ही हॉस्पिटल पहुंचा देता है और एक बेड पर लिटा देता है। फिर वहाँ के डॉक्टर सब उसका इलाज करते हैं, लेकिन फिर भी हालात सही नहीं होती। तब पीटर उसको चुपके से अपना खून देता है, जिसके बाद उसकी चाची की तबीयत थोड़ी सही होती है। उसके बाद पीटर उसी जगह जाता है जहाँ शूटर था, तो वहीं एक पुलिस वाला उसे रोकता है, जिस पर पीटर उसे वहीं दीवार में अपने वेब से चिपका देता है। फिर पीटर उस कमरे की पूरी छानबीन करता है और उसे वहीं एक राइफल का कुछ हिस्सा मिलता है। ढूंढते ढूंढते वो एक वेयर हाउस पहुंचता है जहां कुछ बदमाश होते हैं। वहां आते ही वो बदमाशों पर लात घूंसों की बारिश करने लगता है बिना कुछ बोले, बस सबको मारते रहता है और उसी राइफल का हिस्सा दिखाकर पूछता है उसके बारे में। जवाब नहीं मिलने पर वो हाथ पैर भी तोड़ देता है। ये सब वो बिना अपना स्पाइडर का कॉस्ट्यूम पहने कर रहा था। उसे अपनी परवाह नहीं थी, वो बस उस शूटर के बारे में जानना चाहता था कि वो कौन है। उधर हॉस्पिटल में मे की तबीयत में कोई सुधार नहीं आ रहा था। कुछ घंटों बाद पीटर एक पुराने से बिल्डिंग पे जाता है जहां वो कभी ना जाने का फैसला किया था, और वहीं उसे ब्लैक स्पाइडरमैन का कॉस्ट्यूम मिलता है जिसे वो दोबारा ना पहनने की कसम खाया था। पर वो कुछ और वक्त था, आज कुछ और है। पीटर वो सूट पहन लेता है। वहीं उसे मेरी जेन का फ़ोन आता है जो बताती है कि मे की हालत में कोई सुधार नहीं है। फ़ोन रखने के बाद वो तुरंत एक दूसरे गुंडे के घर जाता है जिसका पता उसे पहले चला था, और वहाँ भी सबको बुरी तरह मारने के बाद वो एक बंदे से पूछताछ करता है। जवाब पसंद नहीं आने पर वो उसे खिड़की से बाहर फेंक देता है। वो गुंडा चिल्लाते गिरते रहता है। तभी स्पाइडरमैन अपने वेब से उसे पकड़ लेता है। तब वो गुंडा डर कर उसे सब सच बता देता है और पीटर को उस शूटर का नाम पता चल जाता है। ढूंढते ढूंढते पीटर उसके पते पर जाता है, पर वहाँ उसे बताया जाता है कि वो कुछ समय पहले ही स्टेशन जा चुका है। फिर पीटर तेजी से वही स्टेशन जाता है और वही भीड़ के बीच उसे एक बंदा मिलता है, वही शूटर। पीटर तेजी से उसके पास जाता है। पीटर को अपनी तरफ आता देख वो शूटर जल्दी से अपना बंदूक निकालता है और उस पर गोली चलाने लगता है। पीटर उसकी गोली से बचते उस शूटर के पास जाता है और उसका हाथ तोड़ देता है। फिर उसे बोलता है कि दूसरे हाथ से बंदूक उठाए। ऐसा नहीं करने पर वो शूटर को मारने लगता है। बोलता है कि अब कैसा लग रहा है मार खाते, और पीटर उसे भी बेरहमी से मारते रहता है और फिर बोलता है कि वो उसे तरपा तरपा कर मारेगा, पर पहले उसका नाम जान ले जो इसके पीछे था। इतनी ही देर में कोई दूसरी तरफ से गोली चलाता है और शूटर वहीं मर जाता है। दूसरा बंदा बचकर भाग ना जाए इसलिए पीटर अपना स्पाइडर चिप फेंकता है जो उसके जूते पर जाकर लग जाता है। उसके बाद पीटर अपने स्पाइडर चिप की मदद से उस बंदे तक पहुंच जाता है जो शूटर को मारा था। वो उस वक्त उसी से बात कर रहा था जो इन सब के पीछे था। पीटर वहीं आते ही उसका मुंह अपने वेब से बंद कर देता है और उसका फ़ोन ले लेता है।
दूसरी तरफ की आवाज़ सुनते ही समझ आता है कि कौन है। फिर पीटर फ़ोन पे ही kingpin, इस पर kingpin जवाब में पूछता है कि वो महान पीटर पार्कर के लिए क्या कर सकता है, जिस पर पीटर उसे मरने के लिए बोलता है। उसके बाद kingpin जो कि जेल में रहता है और वहीं से ये सारा काम करवा रहा था, वो एक बड़ी सी पैसों की बंडल वहीं के गार्ड को देता है और उसे बताता है कि आज शाम कोई गार्ड उधर नहीं आने चाहिए और यहाँ आने से पहले उसके कपड़े और सामान जो रखवा लिए गए थे वो उसे अभी चाहिए। उधर पीटर हॉस्पिटल में अपनी चाची से मिलने जाता है, जिसकी हालत अभी भी वैसी की वैसी ही थी। वहाँ वह दोनों को अलविदा कहता है और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद kingpin के जेल में सब कैदी का दरवाज़ा खुल जाता है और फिर हम देखते हैं कि जेल में kingpin अपना कपड़ा बदलकर सूट वूट पहने हाथ में अपनी छड़ी लिए जाते रहता है और जेल के बीच में एक जगह जहाँ लाइट आ रही थी वहीं रुक जाता है। और उधर पीटर अपना ब्लैक स्पाइडरमैन का सूट पहने जेल में चुपके से आते रहता है और वहीं kingpin के सामने आते ही बोलता है, बहुत हो गया, इसके आगे नहीं। kingpin उससे बातचीत करने की कोशिश करते रहता है, कहते कि काश हम कहीं और किसी बेहतर वक्त पर मिलते। क्या बोलते हो पार्कर साहब? पीटर चुपचाप सुनते रहता है। kingpin उसे उकसाने के लिए बुरा बुरा बोलते कि सारी न्यूयॉर्क उससे नफरत करती है, कितना बड़ा चूतिया है, ऐसा चूतिया जो खुद अपना नियम बनाता है, ऐसा चूतिया जो अपने परिवार वालों को भी नहीं बचा पाया। उसका ये बोलना जैसे ही खत्म होता है, स्पाइडरमैन उस पर लात घुसों की बारिश करने लगता है और जैसे ही kingpin फिर थोड़ा संभलता है तो उसे विश्वास नहीं होता, लेकिन फिर भी वो स्पाइडरमैन को उकसाते बोलता है कि चाची के साथ साथ हंसी मजाक भी चली गई इस लौंडे की। हाँ, हंसी तो मुझे आ रही है, साली बुढ़िया मरी या जिंदा है। वो ये बोलते ही रहता है कि स्पाइडरमैन तेजी से उसको चारों तरफ से मारने लगता है। kingpin फिर स्पाइडरी को उकसाते बोलता है कि क्या साबित करना चाहते हो बे? बोल तो बहुत रहा था मरने के लिए, बंद हो गई बोलती, बोल बोलता क्यों नहीं कुछ? तब स्पाइडरमैन बताता है कि ठीक है, इस सूट का कुछ मतलब है, मतलब किसी की जान नहीं ले सकता, और बताता है कि वो उसे नहीं मारेगा। ये बोलते वो अपना मास्क और सूट हटाता है, तब बोलता है कि मैं मारने आया हूँ तुझे। और फिर वो दौड़ते हुए kingpin के पास जाता है और उसे जोर का मुक्का मारता है। पीछे से बाकी के कैदी सब चिल्ला रहे थे, पर पीटर को ये सबसे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था। कोई मजाक नहीं, कोई वेब नहीं, कोई तरकीब नहीं। पीटर बस अपनी पूरी ताकत से kingpin को मारते जा रहा था, बस ये सोचते कि आखिरी दम तक मारना है। पर यह कोई मामूली आदमी नहीं था, बस एक टारगेट था। और फिर kingpin को कचरे की बोरी की तरह दूसरी तरफ फेंकता है। फिर वहीं kingpin अपने घुटनों पर रहता है और वहीं पीटर उसको बताता है कि बस पैसों की गर्मी है तुम्हारे पास, कोई भी शक्ति नहीं है, आखिर में बस एक मोटे भैंस हो जो ना तो दीवार पर चढ़ सकता है, ना आग का गोला बना सकता है और ना ही उड़ सकता है, बस एक फूला हुआ गुब्बारा, और जिसको हराने के लिए बस एक सुई काफ़ी होती है। kingpin तब अपनी पूरी शक्ति से पीटर को मारने उसकी तरफ बढ़ता है, लेकिन पीटर बड़े आराम से उसे एक गुस्सा मारता है और kingpin वहीं लहूलुहान नीचे गिरता है।
फिर पीटर उसे उठने बोलता है, जिस पर kingpin जिसे उठा नहीं जाता बोलता है कि जब उसकी मर्जी वो तब उठेगा। उसके बाद पीटर kingpin की चमड़ी पकड़े उसे उठाता है और जोरों से थप्पड़ मारने लगता है, हाथ के दोनों साइड से, और मारते ही रहता है। वहाँ खड़े कैदी ये देखकर डर जाते हैं, लेकिन पीटर थप्पड़ मारते ही रहता है। फिर अंत में kingpin को उसकी चमड़ी पकड़े उठाता है और बताता है, शुरुआत तुमने की थी, खत्म मैं करूंगा। और वो अपना हाथ kingpin के मुंह के सामने लाते हैं, मैं तीन तक गिनूंगा, फिर अपना वेब तुम्हारे मुंह के अंदर, जिससे तेरा फेफड़ा भर जाएगा और जब तक कोई डॉक्टर कुछ करेगा तू ऊपर, तेरे अंदर ऑक्सीजन की जगह वेब होगा। फिर पीटर तीन तक गिनता है, जिस पर kingpin के पास कोई और चारा नहीं रहता, बस डर से पीटर की तरफ देखने के अलावा। लेकिन पीटर बिना kingpin को मारे ही वहीं नीचे फेंक देता और फिर बताता है कि बस तो ये तेरी औकात दिखानी थी, और वो उसे मारने से भी बुरा हाल किया है, कुत्ते की तरह मारा, वो भी इतने लोगों के सामने। ये सब तेरी औकात जान चुके हैं, ये अपने दोस्तों को बताएंगे, वो अपने सोच तेरी क्या औकात रहेगी बाहर। और हाँ, दुआ करना कि मेरी चाची को कुछ ना हो, क्योंकि अगर वो नहीं बची तब तू भी गया, वैसे भी तू कुछ कर तो सकता है नहीं। फिर पीटर वहीं सब कैदी को बताता है कि ये सब के लिए था, अगर किसी ने भी उसके परिवार में से किसी का बाल भी बांका किया, मौत से बदतर हालत करके फिर मारूंगा। और ये बोलते पीटर वहां से चला जाता है। kingpin जो अधमरे हालत में रहता है, कैसे भी करके खुद को अपने जेल के रूम में आता है और बाकी के सब कैदी उसे इस हालत में देखते रहते हैं। इसी के साथ एक कहानी खत्म। तो दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही कहानियों के लिए जुड़े रहिए the comicoholic के साथ। शुक्रिया।